हेलो दोस्तों, बात करें मार्केट आज कैसा रहा और कल कैसा रहेगा। सबसे पहले बेयर ट्रैप तो बाजार ने डेफिनेटली किया और जो एक्सपेक्टेड रिवर्सल था उससे कहीं गुना ज्यादा रिवर्स हमें आज बाजार करते हुए नजर। देखिए सुबह सुबह मार्केट खुला और उसके बाद एक रिवर्सल दिया, चलो ये तो वी शेप रिकवरी कर लिया बाजार, ठीक है। बट ये वाला जो कैंडल फॉर्मेशन है यहाँ पे निफ्टी ने करीब करीब 170 पॉइंट के आसपास का मोमेंटम दिया, वो भी जस्ट 15 मिनट के अंदर दोस्तों। जी हाँ, एक beautiful bear trap situation create किया। सिर्फ निफ्टी ही नहीं, BANK NIFTY इससे और ज्यादा ट्रैप किया। BANK NIFTY सुबह सुबह गिरावट दिया, फिर एक वी शेप रिकवरी दिया, चलो यहां तक तो गेम खत्म। उसके बाद नीचे वापस आया और फिर ये जो कैंडल आपके सामने 15 मिनट के कैंडल पे ये निफ्टी बैंक करीब यहां से लेके यहां तक का जो हाई है वो 600 पॉइंट से भी ज्यादा का है। तो सोचिए पूरा दिन जो टाइम पास किया वो 600 पॉइंट से 15 मिनट के कैंडल में मूव दिया, उसके बाद टाइम पास किया, हम लोग ने यहीं पे ही ट्रेडिंग खत्म कर दिया। We are done for the day. Market इससे पहले हम लोग एग्जिट कर लिए थे और ये सारे अपडेट्स आपको टेलीग्राम चैनल पे दोस्तों मिल जाता है। और मार्केट कल कैसा रहेगा, क्या अपडेट रहेगा, क्या बाजार वापस 48,000 को रीगेन कर पाएगा या नहीं, क्या निफ्टी 22,200 टू 300 के जोन पे कल वापस एक ट्रेड करेगा या फिर नीचे गिरेगा, चलिए उसके ऊपर चर्चा करेंगे। बट दोस्तों सबसे पहले अगर आप वीडियो को देख रहे हैं तो welcome to LTI, learn to invest and let your money grow with time. Video का नीचे आपको क्या मिलेगा ना, डिस्क्रिप्शन में आपको वीडियो का टाइमलाइन मिल जाएगा, ये देख सकते हैं आप वीडियो का टाइमलाइन। तो अपने हिसाब से आप वीडियो को मूव फॉरवर्ड और बैकवर्ड कर सकते हैं। और टेलीग्राम चैनल, जी हाँ दोस्तों, टेलीग्राम चैनल काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी क्रिटिकल भी है, because आजकल इतने सारे फ्रॉड स्कैम हो रहे हैं, तो आप थोड़ा बच के रहिए। और ओरिजिनल टेलीग्राम चैनल को ही प्लीज़ ज्वाइन कीजिएगा। ओरिजिनल टेलीग्राम चैनल का लिंक आपके सामने है और टेलीग्राम का आईडी हूबहू इतना होना चाहिए, इससे एक इंच भी ज़्यादा नहीं होना चाहिए, यानी कि एक अल्फाबेट भी ज़्यादा होना नहीं चाहिए। Learn to invest, that's it. इसके अलावा कोई अंडरस्कोर कुछ नहीं होना चाहिए। मेरे नाम पे अगर आपको कोई टेलीग्राम चैनल दिख रहा है तो वो 100% फेक होगा। Bidyut Biswas के नाम पे अगर कोई टेलीग्राम चैनल है तो वो फेक है, 100% फेक है, because मेरा ऐसा कोई टेलीग्राम चैनल है नहीं। मेरा सिर्फ Learn To Invest के नाम पे एक टेलीग्राम चैनल है जो कि मेरा कंपनी का नाम है, ठीक है। अभी आ जाते हैं यहाँ पे टेलीग्राम पे, मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ। हम लोग क्या करते हैं ना, कोई लॉस रिकवरी वाला प्लान नहीं है, कोई अकाउंट हैंडलिंग सर्विस, कोई अकाउंट मैनेजमेंट सर्विस, ये फालतू स्कैम नहीं है। कोई डिपॉजिट your money और 5 घंटे के अंदर आप बाद ही हो एक बड़ा सा सम आप विड्रॉ करेंगे, ये वाला फालतू वाला ऑफर कोई नहीं है। क्रिप्टो करेंसी के ऊपर तो कभी भी मैं सपोर्ट नहीं किया हूं और आपको पता ही है, नो टू क्रिप्टो करेंसी। तो ये सारे अगर दिख रहे हैं आपको तो समझिए वो फेक टेलीग्राम चैनल होगा। ओरिजिनल टेलीग्राम चैनल का आईडी आपको यहाँ पे भी दिख रहा होगा, तो ओरिजिनल टेलीग्राम चैनल को ही प्लीज ज्वाइन कीजिएगा। आज टेलीग्राम चैनल पे हम लोगों ने करीब करीब क्या पॉइंट्स किए, 797 पॉइंट, ऑलमोस्ट 800 पॉइंट के आसपास का प्रॉफिट हम लोगों ने फ्री ऑफ कॉस्ट के टेलीग्राम चैनल पे आपको दिया। और वो कैसे दिया, चलिए ट्रेड्स आपके सामने हैं दोस्तों, आप देख सकते हैं। हम लोगों ने मॉर्निंग पे पुट ऑप्शन के ट्रेड लिए, दो निफ्टी और एक BANK NIFTY का, सॉरी निफ्टी और BANK NIFTY दो दो ट्रेड थे। और यहाँ पे मल्टीपल स्कैल्प एंट्री किया जहाँ पे जबरदस्त प्रॉफिट हमें मिल तो गया, ऑप्टर रिवर्सल ट्रेड। और कॉल ऑप्शन के ट्रेड में भी हम लोगों ने दो एंट्रीज किए थे, बट एज बिकॉज मार्केट ने नो बाउंस बैक दिया, बट उससे पहले नीचे वापस गिरा था, तो हम लोग यहाँ पे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगा के हम लोग क्या किए, निकल गए, राइट। उसके बाद मार्केट ने रिवर्सल दिया तो we miss that opportunity, but ठीक है, अच्छी बात है, एटलीस्ट हमें स्कैल्प प्रॉफिट मिल गया और 800 पॉइंट के प्रॉफिट हमें मिल गए। तो ये सारे अपडेट्स आपको टेलीग्राम पे दोस्तों मिल जाता था, लाइव अपडेट हम लोग कर रहे थे, तो ये सब आप देख सकते हैं। पेड ग्रुप को भी करीब करीब आज हम लोगों ने 752 पॉइंट्स के आसपास का प्रॉफिट ट्रेड दिया था, वो भी मैं आपके साथ यहाँ पे शेयर कर देता हूँ। लुक एट दिस, 752 पॉइंट्स के प्रॉफिट रेट कॉल और ट्रेड्स थे आपके ये सारे, जहाँ पे मॉर्निंग के ड्रॉप डाउन में पुट के ट्रेड में 219, 180 पॉइंट और निफ्टी का ट्रेड दोस्तों, निफ्टी के ट्रेड में अगर 100-100 पॉइंट अगर आप कमा रहे हो तो और क्या चाहिए, ठीक है। और ये वाला ट्रेड प्रोटेक्शन पर्पस के लिए था, जहां पे हम लोगों ने स्कैल्प हेज किया और 11 बजे के पहले ही हम लोग का ट्रेडिंग खत्म हो गया, तो जैकपॉट प्रॉफिट हम लोग को मिल चुका था, तो और क्या जिंदगी में चाहिए, तो जैकपॉट प्रॉफिट इज डन। अब बात करते हैं कल मार्केट क्या करेगा। जिस हिसाब से निफ्टी ने कारोबार किया है आज, जो रिवर्सल बाजार ने दिया है, और इंडिया विक्स का अगर बात करूं, चलो इंडिया विक्स पे आ जाता है पहले, बिकॉज यहाँ पे कुछ तो देखने वाली बात है। इंडिया विक्स अगर आप देख रहे हो तो ये 11.5% तेजी पे है, 20 के आसपास चल रहा है, यानी कि इंडिया विक्स इंडिकेट करता है फेयर इंडेक्स और एक वॉलेटिलिटी इंडेक्स भी है। और यहाँ पे हमें एक हाई वॉलेटिलिटी मार्केट में देखने को मिला, देखने को मिलना भी चाहिए। 600 पॉइंट अगर BANK NIFTY 15 मिनट में भाग रहा है, मतलब वॉलेटिलिटी तो होगा ही होगा दोस्तों, उसमें कोई डाउट ही नहीं है। तो ये वॉलेटिलिटी कंटिन्यू भी कर सकता है, बिकॉज जिस हिसाब से मार्केट अभी इलेक्शन से पहले जो you know up and down swing करेगा, उससे थोड़ा बच के आपको ट्रेड करना है। कल के लिए क्या ट्रेड सेटअप रहेगा, I know आपको ज़्यादा टेक्निकल सुनने में इंटरेस्टेड है नहीं, बट मेरा काम है छोटा सा आपको एक इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। निफ्टी का पहले स्टार्ट करते हैं। अगर आप देख रहे हैं तो ऑलरेडी ये यहाँ पे डबल बॉटम बना चुका है, और अभी भी देखा जाए तो ये जो लक्ष्मण रेखा है ना, ये बाउंड्री लाइन के नीचे बाजार है, अभी भी बाउंड्री लाइन के नीचे बाहर, यानी कि बाहर बाजार अभी भी है। कोशिश कर रहा है इसको चेस करने का, ये पॉइंट नंबर वन। पॉइंट टू, नीचे की तरफ अगर ड्रॉप देता तो 21,000 के आसपास का एक सपोर्टिंग लाइन रहेगा, जो कि 200 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है। नाउ कल के वीडियो पे, यानी कि जो मैंने वीकेंड में जो वीडियो बनाया था, वहां पे मैंने ऑलरेडी बताया था कि मैं 70% क्या हूं, बेरिश हूं, और 30% मैं बुलिश हूं, राइट। और इस हिसाब से मेरा, मेरा जो टारगेट था ये भी पूरा हो गया, बिकॉज मार्केट खुलते नीचे गिरा, we good good amount of jackpot profit, और उसके बाद मार्केट ने रिवर्स भी कर दिया और रिवर्स कर लिया, तो यहाँ पे भी 30% का रिस्क मैनेजमेंट, यहाँ पे भी पैसा बन गया, ठीक है। अभी कल के लिए मेरा क्या प्रेडिक्शन रहेगा, मैं कितना परसेंट बुलिश हो, कितना परसेंट बेरिश चली, वो भी बता दूंगा। बट उससे पहले दोस्तों अगर आप वीडियो को देख रहे हैं, पहले क्या कीजिएगा ना, वीडियो को कमेंट कीजिएगा नीचे, निफ्टी ही लिख दीजिए, एटलीस्ट कुछ नहीं आता है, निफ्टी BANK NIFTY लिख दीजिए। और अगर कोई इनपुट्स आपके मन में कुछ और आप ऐड करना चाहते हो तो वो भी आप लिखिए, और वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब और बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिएगा। अगर लाइक नहीं करोगे दोस्तों तो फिर वीडियो का रीच नहीं बढ़ेगा और मेरा इतना मेहनत पानी में पड़ जाएगा, राइट। तो आपको लाइक करना तो बनता है। अभी आ जाते निफ्टी का, अगर मैं 15 मिनट के चार्ट के साथ बात करूं, देखो सबसे पहले मार्केट कोशिश कर रहा है इस लेवल को ब्रीच करने का, जो कि 22,100 का लेवल है। आज भले इसके ऊपर बंद क्यों ना हो, बट मैक्स जो पेन है ना आपका, जहां पे मैक्सिमम टाइम मार्केट ने पेन फेस किया वो 22,050 के लेवल पे है और जो पीसीआर डेटा है वो आपका सेवन सेवन पे है, 0.77, मतलब कि यहाँ पे हमें बाई सिग्नल मिल चुका है, राइट। बाई सिग्नल है, पीसीआर डेटा आपको बाई दे रहा है, मैक्सिमम पेन आपको नॉट 22,050 पे है, मार्केट का करंट क्लोजिंग 22,104 के आसपास है, यानी कि मार्केट करीब करीब मैक्स पेन से 50 पॉइंट ऊपर बंद है। तो यहाँ पे थोड़ा सा एक वार्निंग मैं आपको दे देता हूँ। ना मुझे पता है कि आप लोगों को टेक्निकल्स में ज़्यादा इंटरेस्टेड है नहीं, आप लोगों को लेवल से मतलब है, बट ऑप्शन पेज में अगर आप आएंगे ना तो मैं आपको यहाँ पे छोटा सा इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। जहाँ पे शॉर्ट बिल्ड था, आपको पता ही है ना कि कॉल ऑप्शन में कॉल राइटिंग था, शॉर्ट बिल्ड था, वहाँ पे हमें हमें शॉर्ट कवर देखने को मिल रहा है, शॉर्ट कवर देखने को मिल रहा है और यहाँ पे अभी तक हमें शॉर्ट ही बिल्ड देखने को मिल रहा है, शॉर्ट बिल्ड अभी भी यहाँ पे है, विच डेफिनेटली मीन्स कि यहाँ पे हम लोग क्या है, बुलिश है, राइट। यहाँ पे हम लोग अभी भी बेरिश है और ये चारों तरफ हमें शॉर्ट बिल्ड और लॉन्ग अनवाइंडिंग सब देखने को मिल गया, दोनों का मिला के करीब करीब लॉन्ग अनवाइंडिंग भी है, राइट, लॉन्ग अनवाइंडिंग भी है, तो सब मिला के यहाँ पे ओवरऑल एक बुलिश व्यू है। तो यहाँ पे दो बुल है, वन और टू बुलिश व्यू है और एक आपका बेरिश व्यू है, राइट, वन बेरिश व्यू है। तो देखना रेशियो ये है कि टू इज टू वन, यानी कि बुल वर्सेस बेयर का रेशियो है टू इज टू वन। और अभी सवाल यह जाता है कि मार्केट में ऊपर की तरफ एस because एकदम बाउंड्री लाइन पे ही आपका शॉर्ट बिल्ड है, तो मार्केट का रेजिस्टेंस क्या लेगा। चलिए रेजिस्टेंस का जब बात करता हूं तो आ जाते हैं इंपॉर्टेंट लेवल्स। I know आप लोगों को इंपॉर्टेंट लेवल्स ही पहले सुनना है तो मैं मार्क कर दे देता हूं फटाफट। पहले वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा। This will be a mid point. Upside में मार्केट 22,150 टू 170 के जोन में इमीडिएट रेजिस्टेंस फेस करेगा। कल अगर गैप अप खुलता है तो अलग बात है, बिकॉज ग्लोबल मार्केट थोड़ा पॉजिटिव है तो वहां पे शायद पॉजिटिव क्यूज चलेगा। और 22,230 से लेके 250 का zone 22,300। I am not bullish above this as of now. आज के लिए तो ठीक हूं, कल के लिए इसके ऊपर मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा। अगर मिल जाता है तो समझ लो एक्सटेंशन वाला मूव होगा, नहीं तो नीचे की तरफ 22,050 जहां पे एस बिकॉज मैंने अभी दिखा आपको मैक्सिमम पेन था वो वापस फेस करेगा, 22,000 का लेवल वापस रहेगा। 21,970, 21,950। आज मार्केट ने काफी लो बनाया, वहां से एक रिवर्सल दिया, 21,900 के जोन से रिवर्सल लेके ऊपर 22,100, 150 तक गया, बहुत बड़ी बात है। और मेरा जो आ, गेम प्लान रहेगा कल के लिए, यानी कि जो ट्रेड प्लान रहेगा कल के लिए, वो होगा मैं सिक्सटी इज टू फोर्टी के रेशियो पे चलूंगा, ठीक है। पहले सेवेंटी थर्टी पे था, अभी सिक्सटी फोर्टी, मतलब मैं सिक्सटी परसेंट बेरिश हूँ, बिकॉज बेयर ट्रैप तो आज बाजार ने किया है, तो कल थोड़ा बहुत बुल ट्रैप करने की संभावना भी तो है, इसीलिए मैं अभी बेयर इधर हूँ और इधर बुलिश हूँ, तो अपने हिसाब से गेम को स्ट्रेटजी बना के चलेंगे। बिकॉज सिक्सटी फोर्टी का रेशियो में अगर खेल रहा हूँ तो मेरा मैक्सिमम रिस्क ट्वेंटी परसेंट का ही होगा, यानी कि प्रॉफिट भी ट्वेंटी परसेंट तो लॉस भी ट्वेंटी परसेंट, इस रिस्क में साथ मैं चल रहा हूँ। और twenty percent in the sense of because of this मैं उसको ऑब्वियसली एडजस्ट कर सकता हूँ। अगर मुझे एक तरफा प्रॉफिट मिल रहा है मैं उसको ट्रेल करूंगा, एक को कैंसिल आउट करूंगा और एवरेज आउट कर भी सकता हूँ, depending on that game plan, ठीक है। अभी आ जाता हूँ BANK NIFTY पे। उम्मीद कर रहा हूँ कि आप वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन को भी क्लिक करना मत भूलिएगा। Let's talk about bank Nifty. फटाफट बात करते हैं BANK NIFTY का करंट क्लोजिंग आप देख लो एक बार। मार्केट ने अपने आप को आज बंद किया है 47,500 के ऊपर, 47,754 और 47,841 तक का हाई लगा है, राइट। बट 47,800 के नीचे बाजार है, तो यहाँ तक का तो अट्रैक्शन पॉइंट था ही था, पहले से ही पता था, बट इसके नीचे बंद हुआ, मतलब मार्केट के पास अभी दो चॉइस है। दो चॉइस के लिए मैं पहले आपको ऑप्शन पेज दिखा देता हूँ। Let's go to the option page. In the mean time video देख रहे हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब और वो करना मत भूलेगा। देखिए ये सारी जगह पे ग्रीन है, मतलब यहाँ तक मार्केट में लॉन्ग बिल्ड है और कहीं कहीं पे जो शॉर्ट बिल्ड था वो अभी शॉर्ट कवर हो गया है। ओवरऑल सेंटिमेंट आपका बुलिश है, बट forty seven, sorry, forty eight seven hundred के ऊपर यहाँ से नीचे की तरफ यहाँ पे शॉर्ट बिल्ड है, which means के मार्केट यहाँ पे एक you know, bearish view दे रहा है इस साइड पे, ठीक है। इधर का पूरा का पूरा मार्केट में शॉर्ट बिल्ड देखने को मिला, कहीं कहीं पे लॉन्ग अनवाइंडिंग देखने को मिला, राइट। उसका मतलब यह है कि मार्केट ओवरऑल इन दोनों का मिला के मार्केट एक बुलिश व्यू को इंडिकेट कर रहा है। तो वापस निफ्टी की तरह हमारे पास जो बुल का फेवर है वो ज़्यादा है, बट मैं इसीलिए थोड़ा वार्निंग दे रहा हूँ कि मार्केट चाहे तो एक बुल ट्रैप बना सकता है। इसलिए जो इंपॉर्टेंट लेवल्स में सबसे पहला जो वार्निंग रहेगा, उससे पहले मैं पीसीआर डेटा आप लोगों को दिखाता हूँ। BANK NIFTY का जो मैक्सिमम पेन है और पीसीआर डेटा कहाँ पे वो दिखाता हूँ। पीसीआर डेटा है 0.9 जो कि इंडिकेट करता है buy signal but with an warning कि मार्केट ऑलरेडी एक अपर लिमिट के आसपास है, तो सुधर जाओ, संभल जाओ और वार्निंग के साथ चलना पड़ेगा। और मैक्सिमम जो पेन एरिया है वो है मार्केट का 47,800। आप देख ही सकते हैं मार्केट उससे 50 पॉइंट नीचे बंद है, 47,754 के आसपास बाजार बंद है। ये क्लोजिंग है मार्केट का, एडजस्टेड क्लोजिंग है, ठीक है। और ये आपका मैक्सिमम पेन है, मतलब करीब करीब राउंड फिगर 50 पॉइंट अप्रोक्सीमेटली एक नेगेटिव साइड में बाजार बंद हुआ है। चलिए अभी इंपॉर्टेंट लेवल्स मैं BANK NIFTY का आपके लिए मेंशन कर देता हूँ। 47,800 ये मिड पॉइंट अगर हम लोग लेते हैं तो मार्केट इसके 50 पॉइंट नीचे है। तो कल अगर मार्केट इसके ऊपर गैप अप खुलता है, सबसे पहला टारगेट होगा ये strong resistance cum attraction followed by 48,200, another level of strong resistance cum attraction. ये दो लेवल पार किया, उसके बाद ये तीसरा लेवल, यहाँ पे आके मार्केट टाइम पास कर सकता है अगर मार्केट को बुल खेलना है तो ही, अदरवाइज ऊपर की तरफ एक और लेवल है जहां पे एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है and I am not expecting this level. मैं पहले बता रहा हूं I am not expecting this level. अगर मिल जाता है तो सुनो, सोने पे सुहागा, पूरा का पूरा ट्रेंड ही रिवर्स करके वापस नीचे की तरफ मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं तो वो होगा 47,600, 47,500। ये दो लेवल मार्केट कल वापस आ सकता है because पुराना वाला दुश्मनी है तो मार्केट वापस उसको फेस करने आएगा और सपोर्ट को वापस रिटेस्ट करने का कोशिश करेगा अगर market bear trap sorry bull trap करना चाहता है तो। ये ब्रेक किया तो 200 पॉइंट नीचे गिरेगा, 47,300/200, 47,000 और 46,800 के आसपास डेटा हमारा अभी भी पेंडिंग पे है, राइट। ऑलरेडी हमें एक छोटा मोटा प्रॉफिट मिल चुका है, एक अच्छा खासा जैकपॉट ट्रेड मिल चुका है। अब देखना है कि मेरा जो एजम्पशन रेशियो है वो है सिक्सटी इज टू फोर्टी, मैंने निफ्टी के लिए बताया, BANK NIFTY के लिए भी मेरा सिक्सटी इज टू फोर्टी रहेगा रेशियो, मतलब मैं सिक्सटी परसेंट अभी भी बेरिश हूँ, छोटा मोटा स्कैल्प में स्विंग में पैसा बनना ठीक है, फोर्टी परसेंट बुलिश हूँ मार्केट में और दोनों तरफ का स्विंग खेल रहा हूँ। अगर मुझे रिस्क लेना है तो ट्वेंटी परसेंट प्लस माइनस का, यानी कि प्रॉफिट और लॉस दोनों का ट्वेंटी परसेंट का एक बैलेंस अप्रोच, यानी कि इन दोनों के बीच में डिफरेंस कितना है ट्वेंटी परसेंट। तो ये मेरा रिस्क ओपन पोजीशन है, बाकी मेरा बैलेंस्ड आउट रहेगा अगर मैं ट्रेड कर रहा हूँ तो, ठीक है। तो ये मेरा सेटअप रहेगा कल के लिए। अकॉर्डिंग टू that अगर डायरेक्शन दिख रहा है कि एक तरफा है तो एक तरफा खेलेंगे, नहीं तो फिर दो तरफा दिख रहा है तो दो तरफा खेलेंगे। चलिए दोस्तों, वीडियो को देख रहे हैं तो पहले लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलेगा, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना मत भूलेगा और ओरिजिनल टेलीग्राम चैनल को ही जरूर ज्वाइन कीजिएगा, बिकॉज फेक टेलीग्राम चैनल काफी सारे हैं। अपना पैसा डुबाने से अच्छा है कि ओरिजिनल टेलीग्राम चैनल को वेरीफाई करके उसके बाद ज्वाइन कीजिए, ठीक है। और सारे के सारे लिंक्स आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। टेलीग्राम का आईडी, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, सारे सोशल मीडिया के आईडी आपको एट the rate invest आपको दिख रहा है। ठीक है, thank you so much, wish you guys all the best for tomorrow.